नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं RSMSSB LSA के रिज़ल्ट के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी प्रकार की जॉब अपडेट, वैकेंसी अपडेट या रिज़ल्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि आने वाली कोई भी न्यू अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपके RSMSSB LSA जिसमें कि आपकी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हैं दोस्तों इसमें आपकी 1436। इसके लिए जो आपके एप्लीकेशन मांगे गए थे दोस्तों, वो आपके मांगे गए थे 19 मार्च से लेके 17 अप्रैल तक आपके एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए गए थे। वहीं दोस्तों इसके एग्ज़ाम की बात करें तो आपका एग्ज़ाम हुआ था 4 जून को और 14 जून को इसकी आंसर की आपकी जारी कर दी गई है। अब दोस्तों बात आती है इसके रिज़ल्ट की कि इसका रिज़ल्ट आपको कब देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये हम RSMSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। यहाँ पर आपको साइड में न्यूज़ ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर हम रिज़ल्ट पर क्लिक करेंगे। ठीक है दोस्तों, रिज़ल्ट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारे सामने रिज़ल्ट आ चुके हैं। तो लास्ट टाइम जो आपका रिज़ल्ट आया था वो आपका आया है पटवार का, जो कि आपका 14 जून को आया था। उससे पहले आपका APRO JEN का रिज़ल्ट आया हुआ है, लेकिन दोस्तों अभी तक आपका LSA का रिज़ल्ट नहीं आया है। तो जो आपकी रिज़ल्ट डेट है एक्सपेक्टेड, वो दोस्तों आपकी लास्ट वीक ऑफ जुलाई है। यानी RSMSSB का जो प्रोसेस है उससे अंडर कंसीडर रखते हुए आपका जो रिज़ल्ट है वो लास्ट वीक ऑफ जुलाई तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा। फ़िलहाल ऑफिशियल डेट नहीं है दोस्तों, लेकिन एक एजम्पशन लगाया जा रहा है कि आपका जो रिज़ल्ट है वो लास्ट वीक ऑफ जुलाई तक आ जाएगा। और जैसे ही दोस्तों हमें कोई और अपडेट मिलती है रिज़ल्ट डेट के बारे में या रिज़ल्ट आता है, हम आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे और भी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।